हेलो साथियों, तो सबसे पहली बात तो ये है कि लेखपाल का जो अनु, anupurak parinam को लेकर के प्रोटेस्ट चल रहा है, उस प्रोटेस्ट की शुरुआत एक और अच्छे तरीके से 10 सितंबर सुबह 9 बजे से होने जा रही है लखनऊ के राजस्व परिषद विभाग में। अगर आप राजस्व परिषद तक पहुंच बना पाते हैं तो यकीन मानिए आपके लिए ये प्रोटेस्ट बहुत ही लाभकारी होगा। सिर्फ लेखपाल के स्टूडेंट्स के लिए नहीं, इवन अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी की किसी भी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो तो इस वाले प्रोटेस्ट में शामिल होना आपकी जिम्मेदारी बनती है। इसलिए क्योंकि इसका जो परिणाम आएगा, इसका जो रिजल्ट आएगा waiting list को लेकर के, ये एक मिसाल साबित होगा, क्योंकि अभी तक यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी वैकेंसी के लिए waiting list jari नहीं करता। और waiting list आने का फायदा, जो waiting list है ये समझ लीजिए यूपी ट्रिपल एस सी स्टूडेंट्स को waiting list प्रदान करके उनके ऊपर कोई एहसान नहीं कर रहा, ये स्टूडेंट्स का अधिकार है और ये उनको मिलना भी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अभी आठ हज़ार पचासी पदों के लिए जो आ, आपका एग्जाम हुआ उसमें से सात हज़ार नौ सौ कुछ सतासी स्टूडेंट्स ने अंतिम रूप से चयन हुए थे। इनके लिए जो रिजल्ट डीवी जब आ, करवाया जा रहा था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, तब बहुत सारा बहुत सारे लोगों ने एक अभियान चलाया, डीवी स्किप अभियान, ताकि ये हो जिनका सिलेक्शन पहले से अच्छे पद पर हो चुका है या जो सोच रहे हैं कि हम इस लेखपाल वाले पद को ज्वाइन नहीं करेंगे लेकिन इसमें पास है, डीवी में उनका नाम आया है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को छोड़ सकते थे। लेकिन कुछ ऐसे दुष्ट प्रकृति के इंसान थे जिन्होंने इसको नहीं छोड़ा और उनमें से पंद्रह सौ इक्यावन लोगों ने, जितने लोगों का रिजल्ट जारी हुआ पंद्रह सौ इक्यावन लोगों ने ज्वाइनिंग ही नहीं लिया। अब उनको मिला करके और जितने लोगों का रिजल्ट आया था, जितने पद थे उसको निकाल दिया जाए तो टोटल 1921 1921 अभ्यर्थी की सीट जो है वो खाली रह गई है। अब ये किसी गरीब बच्चे का हक मारना हुआ। फिलहाल इस पर बहुत सी वीडियो बन चुकी है इस चीज़ को लेकर के, या उनको छोड़ देते हैं उनके हाल पे जिन्होंने इसको ज्वाइन नहीं किया किसी कारण की वजह से। बट अगर आप इस वाले प्रोटेस्ट में जो 10 सितंबर सुबह 9 बजे से होने जा रहा है, अगर आप इस प्रोटेस्ट में भाग नहीं लेते हो तो आप अपने हाल के जिम्मेदार खुद होंगे। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि जब भी वैकेंसी आती है उस वैकेंसी में कुछ ना कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो अगर उसको वही उनका आखिरी कह सकते हो, आखिरी अटेम्प्ट होता है, वरना अगली बार से वो ओवर एज हो जाते हैं। ऐसे कुछ स्टूडेंट्स इस वाले एग्जाम में भी हैं और ऐसे ही हो सकता है कल को आपकी भी बारी आए, या ऐसा नहीं होता ओवर एज होने वाली प्रॉब्लम तो आप एक नंबर दो नंबर से रुक भी जाते हैं, आपका सिलेक्शन रुक जाता है और तब भी पता चलता है कि इतनी सीटों में से हज़ार बारह सौ सीटें खाली रह गई, लोग ज्वाइन नहीं किए। तो एक बार उन पदों के लिए जिन पदों के लिए आप एलिजिबल भी थे, एग्जाम भी दिया, पेट भी दिया, मेन भी दिया, उसके बाद में रिजल्ट आता है, रिजल्ट आने पे कुछ लोग सीटें खाली रह जाती है तो उन सीटों पे रिजर्व लिस्ट तो आनी चाहिए, क्योंकि आप हर एक लेवल पे पास होकर के वहां पे पहुंचे हो।
उस waiting list के लिए ये वाला प्रोटेस्ट होने जा रहा है 10 सितंबर सुबह 9 बजे से, और आपका पहुंचना बहुत ज़रूरी है। मैं EXAM COACH की पूरी टीम और इसके साथ में जितने भी हमारे पास में स्टूडेंट्स हैं upsssc की तैयारी वाले, उन सभी स्टूडेंट्स के साथ मैं खुद पहुंच रहा हूं। कल, मतलब आज जब ये वीडियो बना रहा हूं तो उस हिसाब से कल 10 सितंबर सुबह 9 बजे राजस्व परिषद में समर सर अपने और अपनी पूरी टीम के साथ में वहां पर हाजिर हो रहे हैं। और आपसे भी यही रिक्वेस्ट है कि आप भी इस प्रोटेस्ट में बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए, पहुंचिए। बस इसी छोटी सी बात के साथ आज इतना ही इस वाले सेशन में रखता हूं। बाकी मैं आपके साथ में डेली मिलता हूं EXAM COACH के youtube channel पर शाम के 7 बजे लाइव अपनी क्लास के साथ। आज के लिए इतना ही। Thanks to all of you.